कि आईडल में प्रोग्राम कैसे सेव करते हैं ओके मैं बता देता हूंगा आईडल में प्रोग्राम से वैसे ही करेंगे जैसे आप किसी भी दूसरे आईडी के अंदर करते हैं देर इस नो बिग डील इन दाट स्टिल आप देख लिजे आपने मेरी एक चीज का शायद ध्यान नहीं रखा होगा आपको यह मैसेज मिल रहा होगा आपको इस ड्राइव में सेव करने की फर्मिशन नहीं है ऐसा हो रहा है जो आपके साथ सेव करने में विंडोस कुछ प्रॉब्लम क्रिएट कर रही होगी तो मैंने एक लाइन बोली थे आपने शायद ध्यान नहीं दिया कि जब आप आइडल को ओपन करें तो डाइरेक्ट ओपन मत कर लीजेगा उसे राइट क्लिक करके रन एस एड्मिनिस्टेटर से ओपन करना है इसलिए मैंने कहा था आपने अगर डाइरेक्ट ओपन करा होगा तो प्रोग्राम नहीं सेव करने देगी कि विंडोस आपको C-DRIVE में क्योंकि विंडोस ओपनिंग सिस्टम में C-DRIVE ओपनिंग सिस्टम की ड्राइव होती है प्रोटेक्टेड ड्राइव होती है तो या तो आप एड्मिनिस्टेटर प्रिवलेच से लॉग इन करें और या फिर सॉफ्वेर को रन एस एड्मिनिस्टेटर से लॉंच करें इसलिए रन एस एड्मिनिस्टेटर करने को मैंने आप लोगों से कहा था आपने डिरेक्ट करा होगा तो आइडल खुल गया होगा आप आइडल पे काम भी कर पा रहे होंगे बस प्रोग्राम आपका सेव नहीं हो रहा होगा जोएब ऐसा ही हो रहा था आपके साथ राइट तो बस इतना कर लीजे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और डाट आभास यूल आप टू लर्न पाइफन ये प्रॉब्लम तो आभास हर लैंग्वेज में है फिर ये जो question आपने पुछा है ये प्रॉब्लम तो हर लैंग्वेज में है बास एवरी लैंग्वेज है सो मेनी लाइबरी सो मेनी फंक्शन बट आप सबको यूज नहीं करते हैं देरा सेट आप फंक्शन जो आपके डे टू डे अक्टिविटीज में काम आते हैं जैसे जैसे पाइफन में आप आगे जाते जाएंगे जैसे मैं बता रहा हूँ आपको समझ में आ जाएगा आप mathematical related जितने भी काम करेंगे वो सारे supply होंगे from the module whose name is math इसी तरह से आप date or time related जितने भी काम करेंगे वो date time module आपको देगा calendar वाला काम calendar module से होगा आप जैसे जैसे python की practice करते जाएंगे यह चीजें आपको clear होती जाएंगे बाकी फिर मैं आपको आगे बताऊंगा आप shell पे जाकर अगर देखना चाहें तो आप देख सकते हैं कौन से module में कौन-कौन से functions available है clear इवनी last class का आज से कोई connection नहीं है आज की class विल्कुल fresh topic पे यह दिर इस नो डिरेक कनेक्शन आप मैं स्टार्ट कर रहा हूं जोएव का question था एक बार फिर बता दीजे आइडल में program कैसे save करते हैं तो notice करिए जोए run as administrator से आप आइडल को open करेंगे Windows थोड़ा सा समय इसको boot करने में launch करने में लेगी यह आपका आइडल open हो गया अब आइडल में program बनाने के लिए मैंने आप से कहा था आप file में जाएंगे new file पे click करेंगे तो आपके सामने just like notepad एक window open हो जाएगी यहां आपने message type करा welcome to python suppose कीजे और आप मुझे यह particular code save करने हैं very simple file में आईए file में आकर आप save पे click कीजें तो अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो आइडल by default आपके program को c drive में save करता है and as I said c drive windows में operating system की drive होती है reserve drive होती है इसलिए उसमें कुछ भी करने के लिए आपको windows में as an admin login करना पड़ता है अब हम admin तो बने नहीं है इसलिए हमने software को launch करा था run as administrator तो windows temporarily हमें admin की तरह देखेगी और हमें इस location पे file save करने देगी हमें कोई भी नाम दे सकता हूं मालीजे मैंने अपने ही नाम पे save कर लिया सचिन extension लगाने की ज़रूत नहीं है extension py अपने आप लग जाएगा अपने आप लग जाएगा आपको करने की ज़रूत नहीं है यह double quote वाला तरीका मैंने आपको notepad के लिए बताय था उसको आपको idle पे follow करने की ज़रूत नहीं है अपने आप .py extension आजाएगा save कर दीजे से run करने के लिए run में आईए run module पे click कीजे आपको output screen पे दिख जाएगा जोएव doubt solve चलाएप प्रोसीड राइट तो यह idle आपने terminate करा अब आगे बढ़ते हैं अब आज बात करते हैं जो दो दिन से बहुत pending चल रहा है बहुत बार आप लोग पूछ रहे थे आज खुल के बात करते हैं python में कित्ती तरीके की errors होती है और as a beginner आप कैसे पचानेंगे कौन सी error कौन सी category को belong करती है तो अगर आपने कभी भी किसी भी language में काम कराओ तो आपने सुनाओगा हर language में broadly दो तरीके की errors होती है one is called as syntax error जिससे अगर मैं English के terms में बोनूँ तो they are like grammatical mistakes मतलब हर language की याद रखेगा अपनी grammar होती है याद रखेगा अपने rules and regulations होती है और as a programmer जब आप इस grammar को इस rule को break करते हैं, violate करते हैं तो language जो error देती है that is called as syntax error python is no different python में भी कुछ rules हैं जिने follow करना पड़ेगा and if we break these rules python generates syntax errors दूसरी errors वो होती है जो program के execution में आपके समझ में आती है और जब program run हो रहा होता है तब ही आपके program में generate होती है इनी runtime errors को अगर आपने first lecture miss ना करा हो तो मैंने आपके सामने एक word रखा था they are in python also called as exceptions runtime errors का python में दूसरा नाम होता है exception अब आता है एक basic सा question as a user आपकी तरफ से कि मुझे कैसे पता चलेगा sir मेरे program में syntax error है कि मेरे program में runtime error आईगी ध्यान दीजेगा python में इसकी दो पहचान है दो तरह से आप ये पहचान सकते हैं कि is this error a syntax error or is this error a runtime error पहली पहचान बहुत ही simple है जब जब python में syntax error आईगी याद रखिएगा आपके screen पे एक word लिखावाएगा which is syntax error जब जब ये word screen पे display हो समझ जाएगा program के अंदर syntax error हो और अगर इसकी जगे कुछ भी आए गौर कीजेगा कुछ भी आए with the word error तो समझ जाएगा this is called as runtime error I hope आपने अगर last lecture मिस ना कराओ तो मैंने आपके notice में एक error डाली थी कि आपको python में बहुत मिलेगी which is called as name error name error in python is not a syntax error name error in python is an exception और आप किसी भी language को अगर जानते हैं तो बहुत ही अजीब बात आपको ये python में लगी जैसे मुझे बताईए ज्यान दीजेगा please मुझे बताईए c language में इस प्रोग्राम का output क्या होगा integer a equal to 10 printf percentage d comma b बताईए जल्दी बताईए c language में कोड क्या देगा syntax error देगा न क्योंकि मैं variable b के नाम से यूज कर रहा हूँ declare मैंने उसे कराए a के नाम से अगर यही कोड आप python में चलाते हैं न यही कोड आप python में चलाते हैं अगर a को declare करते हैं और b को print करते हैं यह python में syntax error नहीं है यह python में runtime error है and I said इसका नाम होगा python में name error ठीक अब आपका दूसरा doubt होगा तो ऐसे क्या हमें सबके नाम याद कर में पढ़ेंगे पहचानेंगे कैसे हम के syntax error यह runtime error अगर नाम याद ना करें तो तो मैं दूसरा बहुत simple तरीका बताता हूँ बहुत ही simple तरीका याद रखिएगा अगर आपके program में syntax error होती है प्लीज प्लीज ध्यान दीजेगा क्योंकि मैं आपको इतना ध्यान इसलिए देने को कह रहा हूँ क्योंकि हम एक बहुत important chapter पढ़ने वाले आने वाले दिनों में and that chapter is called as exception handling और ये chapter तभी समझ में आएगा जब जो मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूँ वो आपको अच्छे से clear हो है ना so everyone please pay full attention और जो भी doubt होगा जरूर chat में पूछिए का आप पहले मेरी बात ध्यान से आप सुन लीजे मैंने कहा अगर आपके program में syntax error होती है और मान लीजे आपने program में लिखी है 6 line है syntax error आपके program की 7 वी line पे है suppose कीजे इस line पे आपके program में syntax error है तो गौर कीजेगा इन लाइनों को भी python execute नहीं करती है इन लाइनों को भी python execute नहीं करती है whenever our program contains a syntax error even if that error is in the last line all the lines before that line will also not get a chance to run जो उसके पहले line है उन्हें python कभी run नहीं करती है but अगर आप ये देखें अगर आप ये महसूस करें कि आपने जो program लिखा उसमें आपने observe करा ये line चली चली का मतलब समझ रहे हैं आप run होकर इसका output आया इसका भी output आया इसका भी output आया इसका भी आया लेकिन ये वाली line पे program ने कुछ error दे दी तो समझ जाईएगा आपके program में आ रही है run time error यानि जब जब python के codes में run time error होगी run time error से पहली वाली line है will 100% execute और program pause कहा होगा halt कहा होगा इस line पे program आपका pause हो जाएगा at this line program will be terminated बलकि pause ही नहीं मैं कहूंगा terminated हो जाएगा kill हो जाएगा इस line पे आकर ये जो line आपको दिख रही है और इसके बाद जो line होंगी याद रखेगा उन्हें चलने का chance नहीं मिलेगा they will not get a chance to run ठीक है नहीं होगा वो वर्ड syntax error नहीं होगा नमबर टू अगर syntax error है प्रोग्राम में 50 line है line number 49 पे अगर syntax error है तो 48 तक की भी एक line नहीं चलेगी बट अगर runtime error है और line number 49 पे है तो 1 से 48 तक code चलेगा 49 पे code बंद हो जाएगा बताईए theory clear होई कि नहीं होई practical दिखाऊ हूँ अब इसका आपको अब मैं आपको इसका practical दिखाता हूँ चिक है ध्यान से देखिए सबसे पहले कुछ basic syntax errors python में देख लीजे किसे को कहते है आपने keywords का नाम गलत spell out कर दिया python के नजरों में this will be a syntax error याद रखेगा print keyword नहीं है print keyword नहीं है print क्या है print is function तो print का नाम गलत spell out करना name error कहलाएगा syntax error नहीं कहलाएगा keywords का नाम गलत spell out करना जैसे if python में आप पढ़ेंगे अभी अगले हपते हम if else पे होंगे आप देखेंगे python case sensitive है अगर आपने if का i capital कर दिया इन python's world this is called as syntax error तो जब जब python में आप keywords गलत spell out करेंगे python will treat it to be syntax error ऐसे ही आप operator का गलत use करते है जैसे मुझे बताईए plus क्या करता है जल्दी बताईए plus क्या करता है programming में add करता है add करने के लिए दो values चाहिए add करने के लिए दो values चाहिए और आपने python से बोला print आपने python से बोला print 7 plus अगर आपने ऐसे लिखा तो notice कीजेगा python इस print पे generate करेगी syntax error क्यों क्योंकि plus को काम करने के लिए second operand चाहिए और आपका second operand missing है ऐसे ही python के अंदर आपने कोई function call करा अभी आपने last lecture में खुब सारे functions देखे थे मालली जे आपने factorial call करा parenthesis open करा 10 लिखा और parenthesis close करना भूल गए अगर ऐसा होगा 7 plus plus is also an error 7 plus plus is not supported by python mayang python में post increment नहीं होता है okay python c की तरह plus plus operator support नहीं करती यह मैं आपको operators में बताऊंगा तो अगर आपने कोई function call करा parenthesis open करा लेकिन parenthesis close करना भूल गए this also in python will be an error ऐसे ही guess करिये आपको python में screen पे hello display करना है और आपने print में hello लिखा कुछ ऐसे print double quotes open करा hello लिखा double quote बन करना भूल गए all such kinds of errors in python will be treated as syntax errors बिलकुल line number वगारा सब कुछ शो होगा सब कुछ शो होगा बस आपको समझना पड़ेगा जो दीरे दीरे इस course में जैसे आप आगे बढ़ेंगे आपके समझ में आता जाएगा that is fine अभी नब 7 plus 0.5 में क्या दिखते है plus यह थोड़ी कहता है कि उसे दोनों integers ही चाहिए 7 plus 0.5 7.5 बन जाएगा no harm in that clear practical प्राक्टिकल प्राक्टिकल देखिए तो आप लोग ज्यादा बेटर समझेंगे चलिए देखिए एक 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 ग्जामपल में आपको दिखाता हूँ syntax error और runtime error और मैं चाहूंगा आप जितना जल्दी हो सके अपनी vocabulary सुधार लीजेगा ताकि मैं better way में आपसे बात करता हूँ है ना थोड़ी दिक्कत होगी एक आद दिन एक आद दिन runtime error को भी आप syntax error बोलेंगे तो try speaking the word syntax error जब आप syntax error यानि compile time errors के बारे में बोलें और runtime error वो होती है जो run पे आती है अच्छा यह बताईए syntax error कौन सा software देता होगा python में yes yes syntax error source code के bytecode conversion के दोरान आईगी और source code bytecode में convert होगा ही नहीं और यह error देगा compiler run time error bytecode के machine dependent form में convert होने पर आईगी और जहां तक convert होगया वहां तक code चल जाएगा जहां दिक्कत आई interpreter वहीं code को करवा देगा terminate fine चलिए देखिए अब मैंने कहा python में print on size थोड़ी सी बड़ी कर रहा हूं print और यहां मैंने लिखा hello यहां मैंने लिखा print हाई और यहां मैंने लिखा print welcome गलती मेरे से हो गई लास्ट वाले print में double code बन करना में भूल गया चिक हैं आब मुझे बताईए error third line पे है न एरर third line पे है न येस और नो लेकिन python first or second line भी नहीं चलाईगी python first or second line भी नहीं चलाईगी क्यों नहीं चलाईगी क्योंकि यह जो error है यह python में syntax error है this is not a runtime error इसका demo लीजे प्रोग्राम सेफ करते है अपन demo.py के नाम से command prompt पे आते हैं python के folder में जाता हूँ मैंने save online python में कर आए python demo.py message देखिया बकाइदा python आपके screen पे आप line number की बात कर रहे थे notice करिए line number के साथ साथ python तो आपको वो line तक highlight करके दे रहे थी है जिस line पे आपसे mistake है तो notice करिए आपको python बकाइदा line number बता रही है if you can figure out line number 3 पे problem है वो ये भी बता रही है problem print वाली line पे है और notice करिए एक carrot ये जो आप angular bracket देख रहे हैं इसको carrot बोलते हैं एक carrot आपको बता रहा है कि आपने यहां गलती करिए EOL stands for end of line end of line, yes man तो python आपको ये कहने की कोशिश कर रही है आपने string start करी but आप string बंग करना भूल गए string start करी string बंग करना भूल गए and for python these errors are not runtime error तो python ने आपके पहले दो print statement भी नहीं चला है python ने आपके पहले दो print statement भी नहीं चला है ठीक है अब मैं आपको runtime error का demo देता हूँ imagine करिए यहां मैंने कहा print a बताए have I declared any variable by the name of a क्या मैंने a नाम का कोई variable बनाया है नहीं बनाया है java में c मे please धाम दीजेगा java में c में ये भी syntax error है java और c में syntax error हुआ ना python में syntax error नहीं है python में ये runtime error है इसकी पहचान बताएए क्या है इसकी पहचान बताएए क्या है दो number one आपके screen पे syntax error नहीं name error लिखावा आएगा number two hello और high print हो जाएंगे hello और high print हो जाएंगे उतना code आपका चल जाएगा जो error के पहले है तो इस program का byte code बना होगा इस program का byte code बना होगा yes 100% बना होगा चला भी होगा लेकिन दो line बाद terminate हो जाएगा देखिए this is runtime error चेक करिए आपका program initial output अभी भी दे पा रहा है hello high अभी भी आ रहे हैं बस problem इस line पे आ रही है और program इस line पे आकर error दे दे रहा है which is name yes अमिद because in python variables are dynamic अमिद in python variables are dynamic अभी आएगा data type पे ही पहुंच रहे हैं अपन तो इस सारी बाते आपको वाँ clarify करता हूं python c के तरह देखती नहीं है कि आपने variable properly declare करें के नहीं आप सीधे variable को use करते हैं ओके फरक समझ में आ गया अब ऐसे ही मुझे बताईए मैंने python में कहा यहां पर 10 divided by 0 अब max ने पढ़ाया divide by 0 is infinity python जैसी languages केती है divide by 0 is an error क्या लग रहा है कौन सी error runtime error और इसका भी proof क्या है आप अभी भी देखेंगे hello high print होगा लेकिन जब 10 upon 0 आएगा तो program 0 division error message देगा और आगे का execution रोग देगा अच्छा ये बताईए इसके बाद वाला code चलेगा अगर मैं इसके बाद कहता हूं see you तो क्या ये see you चलेगा नहीं चलेगा program 10 upon 0 पे kill हो जाएगा इसके आगे बड़ी नहीं पाएगा तो अगर मैं इसको save करके run करूँ I'll get hello, I'll get high 10 upon 0 पे मुझे मिलेगा 0 division error और देखेगा see you वाला word print नहीं होगा getting this clear with this है ना आकाश तभी तो अपन chapter पढ़ेंगे which is called exception handling बिल्कुल अगर आकाश आप ये चाते हो कि sir 10 upon 0 भले ही ना चले but see you तो print होना चाहिए इसका प्रिंट होना क्यों रुख गया तो इसलिए तो exception learning सीखेंगे अपन ये ही chapter तो हमें सिखाएगा तभी मैंने का exception learning इतना important है python के अंदर कि वह आपके program के behavior को normal कर देता है अभी मान रहे है program abnormally behave कर रहा है मान रहे है अगर गलती line number 3 पे है तो line number 3 ना चले line number 4 को python ने क्यों terminate कर दिया ये python का तरीका है आदत है nature है run time errors को handle करनी इसका मतलब the default way of handling run time error in python is very bad yes or no the default way of handling run time errors in python is very bad वो सीधे program को kill कर देती है risk उठाना ही नहीं चाहती और हम चाहते हैं कम से कम उतना part तो चल जाए जो error से connected नहीं है this is what we are going to learn in the chapter exception handling everyone clear with this चलू आगे done चीक है अब इस तरह से आप पहचान जाएगा जैसे ऐसे code में आपन आगे बढ़ते जाएंगे आप अस एक चीज पर focus रखना प्रोग्राम का कुछ पार्ट चला के नहीं चला बिलकुल नहीं चला तो आपके प्रोग्राम में syntax error और लिखावा भी आएगा syntax error बकाइदा लिखावा आएगा syntax error और कुछ और आया तो समझ जाएगा ये runtime error clear बढ़े आगे जैसे अब बताईए क्या होगा 10 plus अब क्या होगा बताईए अब आएगी syntax error ना print होगा hello ना print होगा high ना ही print होगा cu और इस लाइन पर python का compiler देदेगा syntax error क्योंकि आपने plus operator को गलत तरीके से use कराए चेक करिये the error message contains the word syntax error ठीक है थोड़ा time आपको लगेगा इस बार पर grip बनाने में विदन वीक आप इतने comfortable होजाएंगे कि आपको समया जाएगा कि इस program में runtime error रहे और इस program में syntax error बढ़ू आगे errors clear होई traceback एक module है web of python मे traceback एक module का नाम है जो हमें internal details देता है errors के बारे में हम इस module को exception handling में पढ़ेंगे okay web of traceback is the name of a module in python which is used by developers during exception handling okay जोरी को dobr को डोरी क को आपको एक मैं जो झाल हमया है ओने के थी in उसी हमें आपे में प्य unfairवेंote